राष्टपती बना करके हम ये मैसेज देना चाहते हैं कि देखिए हमने एक दलित व्यक्ति को वहाँ पहुंचा दिगा अगर एक्ट्वल में मेरा मानना है कि इस देश को बाकई में एक्वालिटी की बात की जाए बाकई में कि हाँ इस देश के दर समानता है मानवा दिकारों का हना नहीं होता है और यह समाज बेद भाव रहत हो गया है तो इस देश के अंदर दलित प्रधानमंत्री, वनिना की दलित राष्टपती, इस चीज को इसके पीछे जो कारण वो यह है, कि राष्टपती का जो पद है, वो देश का सरवुच नागरिक तो है, लेकिन सारी शक्तिया समायद किसमे हैं, केविनेट में प्रधानमंत्री की उनकी मंसा, उनकी रिकमेंडेशन पर, उनकी एडवाइज पर काम करते हैं, प्रेशिडेंट आफ इंडिया, जैसा कि ब्रिटैन में एक सिंबॉलिक पद है, वहाँ पर राजा का, रानी का, महारानी का होगा, उस तरीके का पद है, तो जिस पद का हम यूज ही नहीं कर सकते, देश के लोगों के विकास के लिए, वहाँ से कोई काम नहीं ऐसा किया जा सकता है, वह सिंबॉलिक तौर पर किसी को हम सिंबॉलिक तौर पर ही तो बैठा लेंगे, कि ये सिंबल ऑफ दा, एस्टी कमुनिटी, बही तो आप भी देखा, किस तरीके से गल्यमराइज किया गय किस तरीके से पूरी पार्टी ग्लमराज कर रही थी देखिए देश में पहली बार कोई ST केटागरी का बना नो डाउट बन रही है लेकिन एक राश्टपती पद जो कि सिंबॉलिक है और सिंबॉलिक मैसेज देने के लिए आपने उनको बैठाला है लेकिन दूसरे अगर हम ब के साथ रेप हो रहे हैं कितने आदवासी संदाओं के पास घर नहीं है जंगलों में निवास कर रहे हैं कितने लोग साप के काटने से मर जा रहे हैं कितने लोग ऐसे हैं कि उनका अगर हम रप्रिजेंटेशन की बात करें तो आज वो मुक्तारा से नहीं जो नहीं तो जब लोग सही मानसिक्ता के नहीं बैठेंगे तो फिर ऐसा ही होगा और इसका जो है सबसे वड़ा एक्जामपल तो हमारे देश के अनर भारत के संविधान के निर्माता बाबासाब धीमराव अमबेट कर जीए उनको भी घड़े से पानी नहीं पीने दिया जाता था ये भी स के लिए कि नियालाय के मंदिर है और इसकूल जो है वहां पर पार्ट जासिक्षा का मंदिर है ये एक टर्मलोजी है अगर वहां पर भेदभाव है तो वह उसको फिर अमालक तरीके से डिफाइन कर सकते हैं कि भेदभाव करने वाले का एक प्लेटफॉम भी वह तयार कर रह रहा है कि ये एक अचूत है और एक सर्फ्रिष्ट है तो ये बोलने से नहीं होता है ये प्रक्टिकली जो हम देख रहे हैं वह बहुत गलत हो रहा है पिर देश के अंदर हात्रस वाला केस हुआ उस मिट्टिया को मिट्टी का तेल डाल करके जला दिया गया देखिए महुत्सव ये सब इंसान को अपनी चीजों को सेलिबरेट करने का तरीका है लेकिन इन रियलेटी अगर बात करें पूरे भारत में तो इंद्र मेगवाल बच्चे की आप बात करें जो राजिस्थान में जिसको उनके टीचर नहीं जिसको कहते हैं कि सिक्छा देन इसको जैसा हम बनाएंगे लेकिन वो टीचर उस स्कूल में क्या मानसिक्ता फैला इसने एक बच्चे को इतनी तेज मारा कि वो बच्चा होस्पिटल में एड्मिट रहा उसकी कान की नस पढ़ गए और बारों बच्चा डैट कर गए तो ये मानसिक्ता जो है वो दरसाती है कि हम कितना भी महुच्चा बना लें कितना भी बुरे देश को सजा लें लेकिन जो अंदर की सजावट है वो है यहां पर कि हर हुमन बीं को हर इंसान को उसके मानवा दिकारों की रच्चा की जाए उसको जीने का अधिकारों उसको गर्मा कूर तरीके से जीने का अधिकारो तेकि जब ऐसा होता है तो यही मैसेज जाता है कि हम अभी भी बहुत पिछड़े हुए हैं, बानसिकता यहां लोगों की इतनी दूसरत है कि छोटे बच्चों को भी छुआ छूट से अचूथा ले रगते हैं, वही यह केश जो राजिस्थान में हुआ रिफ्लेक्ट करता है कि नहीं यह तो इनको हम नहीं छूटे यह तो अचूथ हैं, कुरा देश नहीं विश्य भी देख रहा है, कैसे अचूथ हो गए, एक तरह हम कहते हैं कि इश्वर अगर एक्जिस्ट कर रहा तो वह इश्वर की सभी सन्तान है, तो फिर एक अचूथ एक सर्विचिष्ड कैस अगर ऐसा होता अगर बाकई में हमारे देश की प्रधान मंत्री जी की मंसर सही होती तो इस देश के अंदर जितना भी लोग जो नालियों में उतरते हैं सभाई कर्णचारी सबसे पहले उनके लिए वो मसीनिरी की विवस्ता करते जिससे पूरे गटर में उन लोगों को न उतरना करते हैं आखिर आपको उनके पैर दुनने की जुरुत क्यों पड़ी इसका मतलब है कि सिर्फ दलित समाज के पैर गंदे हैं इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि आपने उनको और लेडी गंदगी में छोड़ा हो गा है आप उनके लिए मसीनरी लाईए ना तो एक तो भेदभाव का रही चरित रह दूसरा आप दिखावा कर रहे हैं इस सिर्फ पॉलिटिकल इस्टेंट होते हैं इसके लाबा में लुको कुछ नहीं हो जो मेहलाएं सपोर्ट कर रही हैं उन मेहलाओं का एक बार बैक्राउंड देखिए वो मेहलाओं सपोर्ट कर रही हैं जो ना तो फिनांसली स्टॉंग हैं ना मेंट्ली स्टॉंग और इसकाविल होने दिया गया ना उनका कोई सोसल स्टेटस है वो मेहलाओं वो है जिनकी निर्भटा पूरी तरीके से अपने पतियों बाप बेटों के उपर है वो ब्यक्ती चाहे कुछ भी हो, जब वो जेल से चूट के आएगा, कहीं से आएगा, तो उसके लिए सर्वे सर्वा वही है। जिस दिन हमारी देश की हर घर की बेटी, अगर उसका पिता क्रिमनल है, उसको भी वो सम्मान करने की जगे जेल में डलवाएगी न, उस दिन एक्चल वी इस देश में इंपावर्मेंट हो जाएगा, पहली चीज़, उनको पता ही नहीं कि वो कर क्या रही, उनको तो सर्व इत का केस आ रहा था इन अपराजियों को, और ना गुजरा सरकार की, उसके बाब वजूद भी मैलाफाइड इंटेंशन से उनको छोड़ दिया गया, और उनको जब छोड़ा गया, तो एक नहीं इस देश की लाखो बेटियों को ये मैसेज डिलीवर किया गया, कि रेपिस्ट भी छोड़े जा सकते हैं, चाहिए उन्होंने कितना भी हीमियस क्राइम किया, और ऐसे क्राइम के वज़े से, इस तरीके की पॉलिसीज के वज़े से, इस तरीके के एक्ट के वज़े से सरकार की क्राइम नहीं रुप रहे हैं। इस तरीके के वज़े से पटक के क्यों गया, एक ही परिवार के साथ सोदस्यों का मर्डर क्यों करते हैं। तो विकार दूबे की गाड़ी की पढ़ता है, और उसको भी बचाने से, इन सारी चीजों पे, यह मुझे लगता है कि मैं कमेंट से जादा बचना चाहरे हूं। में जो फोकस है कि देखिए हमारे देश के अंदर हम 21st century में हैं, सरका आप लोगों का चेमबर है, यह अनोइडा में में बैठी हुई हूई हूई हूँ सामड़े हमारी भारत की प्रेमडाल है, भारत का सम्मिधान, जिसमें लिखा गया, वी दा पीपल ऑफ इंडिया, हम भ प्रेजंटेशन की बात, उसका सही माहने में इमानदारी से पालन हो जाए, तो शायद मुझे लग रहा है, इंडर में एकबाल जैसा बच्चा, मनीशा बालिमी की जैसे, केस को न बंद हो जाए, इसलिए बाबा साहब ने एक बात रही ती, यह सम्मिधान हमने बड़ी अच्छा है, लिखा बहुत अच्छा है, सब कुछ समायत है, लेकिन इनको लागू करने वालों की अगर मनसा ठीक नहीं हो, तो हम इसके उद्देश्यों को खरापनी कर पाएंगे, वह ही है, यह जितने भी काम हो रहे हैं, इनकी मनसा खराप, चाहे वो इंडर मेंग वाल का केस हो, मनिशा वालिवी की का केस हो, बेकल वालों का केस हो, उन्नाव गैंगरिव मर्डर केस हो, निर्वयवाला केस हो, सारे केस, और भेर भावकारी रवया यही रिफ्लेक्ट करता है, कि हम हर लेवल फे फेल हैं, इस पेसली हमारे देश की एक बहुत संख्या कावादी है जो कि अभी भी सोसित पीड़त वर्चित है जिसके साथ अंटचबिलिटी की प्रैक्टिस है उसको हम मुक्तारा में जोड़ को कि लोगों की मनसाथी है ब्येश्पी का फोकस रहेखा जा अधिया पर देश पे या माचर पर देश पे यह हमारी देश की जो तीसरी बड़ी पार्टी व्येस्पी उसकी इराश्टी अत्यक्षा बहन कुमारी मायावति जी जो भी कर रही है हम सब लोग उनके साथ है फोकस हमारा पूरे भारत में है पूरे भारत में मेरी पार्टी मजबूती से चुनाव लड़े और हम पावर में आए, हमारी बैंजी पुर्धान मंत्री बने, ये हमारा उन्देश है और इसके लिए हम सब एग्विट हुटे काफ़ारे